Hello students, welcome to Replica World. आज हम लोग शुरू करने वाले हैं principle of inheritance and variation. तो चलिए शुरू करते हैं। तो बच्चों आज हम लोग प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस पढ़ने वाले हैं, यानी कि हम लोग genetics में एंटर करने वाले हैं। तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि आज इस lecture में हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे। तो आज इस lecture में हम लोग पहले इंट्रोडक्शन समझेंगे, ठीक है। इंट्रोडक्शन देखेंगे हम लोग genetics का, कि genetics क्या होता है, हेरिडिटी क्या होती है, इनहेरिटेंस क्या होता है, इन सब चीज़ों के बारे में समझेंगे। उसके बाद हम लोग कुछ टर्म्स देखेंगे, important terms, कुछ हम लोग टर्म्स देखेंगे जो कि हमारे इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर की, जो कि आगे भी आपको देखने को मिलेगी इस पूरे चैप्टर में, और इसलिए हम लोग पहले इन टर्म्स के बारे में जान लेंगे ताकि आगे आप लोग समझ पाएं फिर चल क्या रहा है पूरे चैप्टर में। उसके बाद हम लोग मेंडल अंकल के बारे में सीखेंगे कि मेंडल साहब जो थे उनका क्या कंट्रीब्यूशन था genetics में, और इसमें स्पेसिफिकली हम लोग मोनोहाइब्रिड क्रॉस समझेंगे आज, ठीक है बच्चों। तो इस तरीके से हम लोग ये सब चीजें देखेंगे आज इस lecture में। तो चलिए फटाफट से ना देर करते हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो principle of inheritance and variation, इस नाम से हमें पता चल रहा है कि हम इनहेरिटेंस के प्रिंसिपल और वेरिएशन के बारे में इस चैप्टर में समझने वाले हैं। तो उसके लिए सबसे पहले जरूरी है बच्चों कि हम ये समझे इनहेरिटेंस क्या है। उससे पहले हम लोग समझते हैं हेरिडिटी क्या है। हेरिडिटी क्या होता है, देखो आप हो और आपके पेरेंट्स हैं, है ना, आपके पेरेंट्स के पेरेंट्स हैं, यानी आप, आपके पेरेंट्स, आपके दादाजी, आपके परदादा, इस तरीके से पूरी एक चेन है, जनरेशन है, है ना। तो आप जो हैं, आपके अंदर कुछ कैरेक्टर्स ऐसे आए होंगे जो कि आपके पापा से आपको मिले होंगे, कुछ ऐसे होंगे जो आपकी मदर से आपको मिले होंगे, और कुछ ऐसे होंगे जो आपके खुद के कैरेक्टर्स होंगे। कैरेक्टर से मेरा मतलब फिजिकल के साथ साथ इमोशनल और बिहेवियर से भी है। कहने का मतलब ये है कि या तो आप अपने पापा जैसे दिखते होंगे या अपनी मदर जैसे दिखते होंगे, और अगर नहीं भी दिखते होंगे उनके जैसे ज़्यादा तो भी कुछ ना कुछ फीचर उनके आपके अंदर आए होंगे। या तो आपकी जो नाक है वो आपकी मदर जैसी होगी या फादर जैसी होगी, या फिर हाथ पैर होंगे, कुछ ना कुछ कैरेक्टर्स उनके आपके अंदर ज़रूर ज़रूर आए होंगे। और कुछ बच्चे तो ऐसे होते हैं जो कि बिल्कुल ही देखने से पता लग जाता है कि हाँ ये बच्चा उस पर्सन का है, यानी या तो वो अपनी मदर से इतने ज़्यादा रिजेंबल करते हैं, मिलते हैं, या फिर वो अपने पापा से इतने ज़्यादा मैच होते हैं। तो इस तरीके से होता है। अब ये तो बात हो गई फिजिकल एस्पेक्ट की। अब उसी तरीके से कुछ बिहेवियर भी आपके ऐसे होंगे जो कि आपके मम्मी पापा जैसे होंगे। जैसे कि कुछ लोग होते हैं जो कि बहुत ज़्यादा गुस्सा करते हैं, तो ऐसा बोलते हैं कि उनके मदर या फादर जो है उनमें गुस्सा रहा होगा। कई बार ऐसा हो सकता है कि गुस्से का कैरेक्टर उनका खुद का हो, उस बच्चे का, तो ज़रूरी नहीं है कि हर एक कैरेक्टर हमें पेरेंट्स से मिले, पर बहुत सारे ऐसे कैरेक्टर होते हैं जो हमें पेरेंट्स से मिलते हैं। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनकी आदत होती है कि वो बहुत ज़्यादा शांत रहना पसंद करते हैं, तो ऐसे उनके मम्मी पापा में से हो सकता है कि कोई शांत रहना पसंद करता हो, तो बिहेवियर में भी वो चीज़ें आती हैं और हमारे फिजिकली भी वो चीज़ें आती हैं, यानी मॉर्फोलॉजिकली बाहर से देखने के फीचर्स भी आते हैं और बिहेवियर वाइज भी चीज़ें हमें अपने मदर फादर से मिलती हैं। कोई कैरेक्टर्स ऐसे होंगे जो शायद आपके मदर फादर में ना हो, पर आपके नाना में या आपके दादाजी में हो, आपकी नानी में या आपकी दादी जी में हो, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है, क्योंकि कैरेक्टर्स किसी भी जनरेशन से एक्सप्रेस हो सकते हैं, वो हम आगे समझेंगे कि ये चमत्कार कैसे होता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये तो चीजें हम समझेंगे। तो हम बात करें कैरेक्टर ट्रांसफर की, तो बच्चों ये जो कैरेक्टर ट्रांसफर होते हैं ना एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में, इसी को हेरिडिटी बोलते हैं, ठीक है। ये जो प्रोसेस होती है ट्रांसफर, कैरेक्टर ट्रांसफर करने की, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, हेरिडिटी, ठीक है। तो हेरिडिटी का मतलब कैरेक्टर जो ट्रांसफर होते हैं ये सब कुछ हेरिडिटी में आता है। अब बात आती है हेरिडिटी तो ये चीजों की इनहेरिटेंस क्या है, तो जो एक्चुअल मैकेनिज्म होता है ट्रांसफर होने का कैरेक्टर्स को, है ना, हेरिडिटी तो हमारा क्या हो गया, ट्रांसफर होना, पर एक्चुअल मैकेनिज्म जो है वो इनहेरिटेंस है। तो एक्चुअल मैकेनिज्म, एक्चुअल प्रोसेस जो है कैरेक्टर ट्रांसफर होने की, उसको हम इनहेरिटेंस बोलते हैं। तो बेसिकली इस चैप्टर में हम लोग तो कैरेक्टर किस तरीके से ट्रांसफर होते हैं, वो प्रोसेस, उसके प्रिंसिपल्स, वो समझने वाले हैं। फिर दूसरा हमारा टर्म आता है वेरिएशन। अब वेरिएशन किस चिड़िया का नाम है भाई, तो जो वेरिएशन होता है उनका मतलब होता है डिफरेंस, यानी कि फर्क, डिफरेंस, ठीक है। डिफरेंस किसके बीच में, आपके और आपके पड़ोसी के बीच में कुछ ना कुछ तो डिफरेंस होगा। हम सब इंसान हैं पर फिर भी इंडिविजुअल डिफरेंस हमारे अंदर है। आपके और अपने आपके मम्मी पापा के बीच में भी कुछ ना कुछ डिफरेंस होगा, तो वो भी वेरिएशन है। आपके आपके सिबलिंग यानी आपके भाई बहन के बीच में भी डिफरेंस होगा, वो भी है। हमारे पूर्वज और हमारे बीच में भी डिफरेंस होगा, वो भी एक डिफरेंस है, यानी वो भी एक वेरिएशन। तो वेरिएशन का बेसिकल मतलब, बेसिक मतलब होता है डिफरेंस, ठीक है। ये चीज आप लोग समझ गए, वेरिएशन का मतलब होता है बच्चों डिफरेंस। तो वेरिएशन के बारे में भी हम समझेंगे। वैसे तो बहुत सारी चीजें जो हम इसमें समझेंगे, पर बेसिकली एक बात ध्यान आपको रखने की, हम इसमें सिर्फ genetics समझेंगे इस चैप्टर में, ठीक है। दिस इज बेसिकली genetics, यानी कि जीन से रिलेटेड है। तो ये तो हमारी बात हुई कि इस चैप्टर में हम लोग genetics समझेंगे, बेसिकली प्रिंसिपल हम लोग इसमें समझने वाले हैं इनहेरिटेंस का, कैसे कैरेक्टर एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में ट्रांसफर होते हैं। तो बच्चों ये इंट्रोडक्शन हुआ। तो अब हम देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स जो कि बहुत ज्यादा जरूरी हैं genetics में एंटर करने के लिए। देखो अब इसको आप ऐसे ले सकते हो जैसे कि आप एक रेस्टोरेंट में जाते हो, ठीक है। रेस्टोरेंट में जाने के लिए आपके पास चले तो आप जाते हो, ठीक है, उसके बाद आपके पास मेन्यू होना चाहिए कि यहाँ पे खाने के लिए क्या क्या चीजें हैं, है ना। और उससे भी इंपॉर्टेंट चीज, मेन्यू तो चलो आपको मिल जाएगा, पर मेन्यू के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। पता चला मेन्यू में ऐसे डिशेज हैं जिनके बारे में आपको पता ही नहीं और आपने कुछ ऐसा ऑर्डर कर लिया कि वो नॉन वेज निकल गया, आप हैं वेजिटेरियन, ठीक है। या फिर अगर वेजिटेरियन हैं आप और आपने वेज खाना ही ऑर्डर किया पर आपको पता ही नहीं है वो कैसा टेस्ट करेगा और आपने उसको ऑर्डर कर लिया, उसके बाद खाया तो वो निकला बेकार, पैसे वेस्ट, टाइम वेस्ट, है ना।
तो वैसा ही है कि अगर टर्म्स के बारे में आपको पता नहीं होगा, मेन्यू तो आपको पता चल जाएगा कि ये ये चीजें हम इसमें पढ़ रहे हैं, पर टर्म्स अगर आपको नहीं पता है तो यानी आपको डिश के बारे में नहीं पता है कि वो क्या क्या है, तो आप उसका फायदा नहीं उठा सकते। तो उसी तरीके से टर्म्स हमारी डिश है यहाँ पे, ठीक है। तो टर्म्स को हम लोग जरूर समझेंगे और देखते हैं कि कौन कौन सी टर्म्स है जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों इसमें। तो हम लोग टर्म्स से इंट्रोड्यूस होते हैं, देखते हैं कि टर्म्स कौन कौन सी हैं। तो सबसे पहली बच्चों जो आपके सामने टर्म आने वाली है आपकी मोबाइल स्क्रीन पर, वो है हमारे जीन। बच्चों gene is the soul of genetics. अगर जीन नहीं होंगे तो genetics का कोई मतलब नहीं है, है ना। तो जीन क्या है बच्चों, जीन हमारा क्या होता है? जीन हमारा फंक्शनल पार्ट होता है डीएनए का। Gene is basically functional part of DNA. तो डीएनए का जो काम का पार्ट होता है, काम की जो सेगमेंट होती है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, डीएनए की फंक्शनल पार्ट को हम लोग जीन बोलते हैं। अब इसको कैसे समझेंगे बच्चों? डीएनए के बारे में आप ऑलरेडी जानते हैं, आप ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में आ चुके हैं या आप नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो डीएनए के बारे में आप बेसिकली जानते ही हैं। डीएनए हमारा जेनेटिक मटेरियल होता है जो कि बिल्कुल एक धागे की तरह होता है, उसमें हमारा फॉस्फेट होता है, शुगर होता है और नाइट्रोजनस बेसेस होते हैं, ठीक है। तो उससे हमारा एक थ्रेड लाइक डीएनए बनता है जो कि हमारा जेनेटिक मटेरियल होता है, जो कि एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में ट्रांसफर होता है, जिस वजह से कैरेक्टर जो है एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में ट्रांसफर होता है। कैरेक्टर का मतलब फीचर्स, कि भाई कोई बच्चा छोटा है हाइट में तो उसके पेरेंट्स छोटे होंगे, कोई लंबा है तो उसके पेरेंट्स लंबे होंगे, तो ये कैरेक्टर्स हैं। तो ये कैरेक्टर्स एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में ट्रांसफर होते हैं बच्चों डीएनए की वजह से। तो डीएनए के बारे में आप लोग जानते ही हैं, ठीक है। अब डीएनए की वो सेगमेंट, वो पार्ट जो कि एक्चुअल फंक्शन करती है, जो कि एक्चुअल फंक्शन करती है, वो हमारी जीन होती है। इसका हम एग्जाम्पल समझेंगे बच्चों, जैसे कि मान लो कि मैं हूं एक, ठीक है, और एक कोई दूसरी लड़की है, ठीक है। मेरे जो बाल हैं वो ब्लैक हैं, आई हैव ब्लैक हेयर्स, तो मेरे बाल जो हैं ब्लैक हैं और उस लड़की के बाल जो हैं ब्राउन हैं बच्चों, उसके बाल क्या है, ब्राउन है, तो उसके हेयर जो है ब्राउन है और मेरे ब्लैक हैं। तो मेरे जो बाल हैं वो ब्लैक क्यों हैं और उस जो लड़की है उसके ब्राउन क्यों है बच्चों? तो इसका रीजन होता है कि जो मेरा जीन होगा, मेरी बॉडी के अंदर जो जीन एक्सप्रेस हो रहा होगा, या फिर थोड़ा इसको सिंपल करता है, सबसे पहले मेरे अंदर एक ऐसी प्रोटीन होगी जो कि मेरे ब्लैक हेयर के लिए रिस्पॉन्सिबल होगी। तो मेरे अंदर एक ऐसी प्रोटीन होगी जो कि ब्लैक हेयर के लिए रिस्पॉन्सिबल होगी, तो हम इसको प्रोटीन बी लिख देते हैं अपनी सुविधा के लिए, प्रोटीन बी। मेरे अंदर एक ऐसी प्रोटीन बन रही होगी जिसकी वजह से मेरे बाल काले होंगे और उस लड़की के अंदर एक ऐसी प्रोटीन बन रही होगी जिसकी वजह से उसके बाल ब्राउन होंगे, ठीक है। इसको हम बी आर लिख देते हैं, प्रोटीन बी आर. तो मेरे अंदर एक ऐसी प्रोटीन होगी जिसकी वजह से मेरे बाल जो है काले हैं और उसके अंदर एक ऐसी प्रोटीन होगी जिसकी वजह से उसके बाल ब्राउन है। तो ये प्रोटीन आती कहाँ से है? तो मेरा जो डीएनए होगा, मेरा जो डीएनए होगा, अभी मैं डीएनए को लीनियरली बना रही हूं, मेरा जो बच्चों डीएनए होगा उस डीएनए की ऐसी सेगमेंट एक्टिव होगी, जैसे मान लो ये मेरा पूरा डीएनए है, तो मेरे डीएनए की ऐसी सेगमेंट एक्टिव होगी जिसकी जैसे मान लो ये सेगमेंट मेरे डीएनए की एक्टिव है, ये एक ऐसी सेगमेंट मेरे डीएनए की एक्टिव होगी जो कि प्रोटीन बनवा रही होगी ब्लैक हेयर के लिए। ठीक है, समझ रहे हो? मेरे डीएनए की एक ऐसी सेगमेंट एक्टिव होगी जो कि ब्लैक प्रोटीन बना रही होगी, जो ब्लैक हेयर्स के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, प्रोटीन वो बना रही होगी। तो ये जो डीएनए का मेरा पार्ट है जिसकी वजह से प्रोटीन बन रही है, इस पार्ट को ही हम लोग बच्चों जीन बोलते हैं, क्योंकि यही एक्चुअली फंक्शनिंग करा रहा है। डीएनए फंक्शन कैसे करता है, डीएनए कैरेक्टर कैसे ट्रांसफर करता है, प्रोटीन बना के ही तो है ना। हर चीज के लिए क्या होता है, कुछ ना कुछ एक्सप्रेशन करने के लिए कुछ ना कुछ बनाना पड़ता है बॉडी में। तो डीएनए फंक्शन कैसे कर रहा है, प्रोटीन सिंथेसाइज करके, तभी तो कैरेक्टर्स ट्रांसफर हो रहे हैं। ठीक है, तो इस जीन की वजह से जो हमारा प्रोटीन बनता है, ठीक है, इस जीन की वजह से जो हमारा प्रोटीन बनता है वो उसके लिए वो रिस्पॉन्सिबल है ब्लैक हेयर के लिए, और वो ही रिस्पॉन्सिबल है ब्राउन हेयर के लिए। अब ये जो दूसरी वाली लड़की है, ये जो मेरा तो वो वाला जीन एक्टिवेट है, मेरे तो डीएनए की वो वाली सेगमेंट एक्टिवेट है जो कि ब्लैक के लिए प्रोटीन बना रही है, उस लड़की के लिए, उस लड़की के डीएनए में वो वाली सेगमेंट एक्टिवेट होगी या वो सेगमेंट फंक्शन कर रही होगी जो कि ब्राउन हेयर बनाती है। ठीक है, मतलब वो वाली सेगमेंट एक्टिवेट होगी जो कि ब्राउन हेयर के लिए प्रोटीन बनवाती है। तो बेसिकली प्रोटीन बनवाने का क्या होता है कि जैसे हमारा जीन है, डीएनए का सेगमेंट है, इससे पहले आरएनए बनता है, फिर आरएनए से प्रोटीन बनता है, ये तो आपको पता ही होगा। ठीक है, तो इस तरीके से इसके पास वो जीन का वो हम बोल सकते हैं कॉपी है, उसके पास जीन की वो कॉपी है जो कि ब्राउन कलर का बनाती है, और मेरे पास वो है जो कि ब्लैक कलर का प्रोटीन बनाती है, यानी कि ऐसा प्रोटीन बनाती है जिससे कि ब्लैक हेयर होते हैं और ये ब्राउन हेयर होते हैं। तो बच्चों जीन जो है फंक्शनल पार्ट है डीएनए का, तो ये क्या है, जीन्स हैं जो कि एक्चुअली प्रोटीन बना बनवाते हैं और जिनकी वजह से जो है फैक्टर्स एक्सप्रेस होते हैं, यानी कोई भी कैरेक्टर एक्सप्रेस होता है। कैरेक्टर जैसे मैंने आपको बताया हेयर कलर, स्किन कलर, ये सब कैरेक्टर्स ही तो हैं हमारे। ठीक है, ये कैरेक्टर एक्सप्रेस होते हैं हमारे जीन के एक्सप्रेशन की वजह से। तो ये बात हो जाती है हमारी जीन की बच्चों। फिर नेक्स्ट हमारा एक आता है शब्द, एक वर्ड, ठीक है, एक टर्म जो कि है हमारी अलील। बच्चों अब जो नेक्स्ट हमारी आती है वो आती है हमारी अलील। बच्चों अब अलील क्या होती है, अलील का मतलब क्या होता है? तो अलील क्या होते हैं, जीन्स के फॉर्म होती हैं। ठीक है, फॉर्म्स ऑफ जीन, जीन की डिफरेंट फॉर्म्स को हम लोग अलील बोलते हैं, जीन की डिफरेंट फॉर्म्स को हम अलील बोलते हैं। अब बच्चों इसको ध्यान से आप लोग समझना, मैंने जो आपको हेयर का एग्जाम्पल दिया उसमें मैंने बोला हेयर का कलर जो है वो जीन की वजह से है, जीन एक्सप्रेस होगा फिर प्रोटीन बनेगी, तो प्रोटीन डिसाइड करेगी कि किस किसका हेयर जो है ब्लैक होगा ब्राउन होगा, और प्रोटीन भी कौन सी बनेगी ये तो जीन ही डिसाइड कर रहा है ना। अगर जीन ब्लैक प्रोटीन बनवाने के लिए है तो ब्लैक बनवाएगा, मतलब ब्लैक हेयर के लिए प्रोटीन बनवाने के लिए तो ब्लैक हेयर के लिए बनवाएगा, ब्राउन हेयर के लिए तो ब्राउन के लिए बनवाएगा।
तो अब ये जो बालों के कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है ये जीन, होता ये एक ही जीन है, ऐसा नहीं है कि उसके अंदर कोई अलग ही जीन होगा उस लड़की के अंदर, ठीक है, और मेरे अंदर अलग ही होगा, ऐसा नहीं होता है बच्चों। जीन का मतलब क्या है? डीएनए का सेगमेंट है ना। जीन का मतलब है डीएनए का सेगमेंट, और डीएनए का सेगमेंट का भी क्या मतलब है कि उसका कोई ना कोई सीक्वेंस होगा, है ना। अभी हम लोग सीक्वेंस वगैरह ये नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, जो कि है मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस, जिसमें कि हम लोग समझेंगे डीएनए के बारे में। तो बेसिकली बच्चों मैंने आपको बताया कि जो डीएनए है हमारा, ठीक है, वही कैरेक्टर ट्रांसफर करता है। तो डीएनए में तीन चीजें होती हैं बच्चों, फॉस्फेट और शुगर की बैकबोन होती है, और हमारे नाइट्रोजिनस बेसेस होते हैं, और एक क्या होता है, हमारे नाइट्रोजिनस बेसेस होते हैं बच्चों। ये दो तीन चीजें होती हैं, नाइट्रोजिनस बेसेस यहाँ पर होते हैं। तो इन तीनों से मिलके एक न्यूक्लियोटाइड बनता है। जब एक फॉस्फेट, एक शुगर और एक नाइट्रोजिनस बेस का पेयर जो, जो एक नाइट्रोजिनस बेस हमें मिलता है उसको हम एक न्यूक्लियोटाइड कहते हैं। एक क्या कहते हैं? एक न्यूक्लियोटाइड कहते हैं। जब एक फॉस्फेट, एक शुगर, एक नाइट्रोजनस बेस आपस में मिल जाते हैं तो जुड़ जाते हैं, उनको हम न्यूक्लियोटाइड कहते हैं। और जब इन जैसे न्यूक्लियोटाइड बहुत सारे जुड़ जाते हैं, न्यूक्लियोटाइड जुड़, जुड़ते चले जाते हैं, जब न्यूक्लियोटाइड बहुत सारे जुड़ते चले जाते हैं तो हमारा एक डीएनए बनता है। क्या बनता है? हमारा डीएनए बनता है। क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड जुड़ते हैं इसलिए हम उनको पॉलीन्यूक्लियोटाइड बोलते हैं। बच्चों क्या बोलते हैं? पॉलीन्यूक्लियोटाइड। तो ये मैंने आपको क्यों बताया, इसका रीजन है, ये मैंने इसलिए बताया आपको कि आप देखो डीएनए है तो डीएनए का बेसिक स्ट्रक्चर क्या होता है बच्चों? डीएनए का बेसिक स्ट्रक्चर होता है, अगर हम इसको लीनियरली दिखाना चाहें तो ऐसे दिखा सकते हैं। डीएनए का बेसिक स्ट्रक्चर ये होता है, कैसे स्ट्रैंड होता है और बीच में ऐसे नाइट्रोजन बेसिस जुड़े हुए होते हैं। और ये जो इस, ये जो ब्लैक से आप देख रहे हैं, ये शुगर फॉस्फेट की बैकबोन होती है, शुगर फॉस्फेट से मिलकर बनती है और बीच में नाइट्रोजनस बेसिस होते हैं। तो जो जीन है वो इसका कोई पार्ट ही तो है। जीन का मतलब है डीएनए का वो सेगमेंट जो कि प्रोटीन बनवा रहा है, तो जीन का मतलब भी डीएनए ही है। तो जीन का मतलब है डीएनए का वो सेगमेंट जो प्रोटीन बनवा रहा है, ठीक है। तो जीन का कोई ना कोई सीक्वेंस होता है, हर एक जीन का कोई ना कोई सीक्वेंस होता है पर्टिकुलर। जो बालों के लिए प्रोटीन बनवाता है जीन, उसका एक सीक्वेंस होता है। तो जीन हमारा सेम होता है, बस उसकी फॉर्म्स अलग होती हैं। जो जीन है हमारा उस वो सेम होता है और पर उसकी फॉर्म्स अलग होती है, यानी कि जीन तो सेम होगा आपके अंदर भी और मेरे अंदर भी, पर उसकी फॉर्म अलग हो सकती है। तो जो जीन्स होते हैं वो डिफरेंट फॉर्म्स में पाए जाते हैं और उन्हीं फॉर्म्स को हम अलील्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों? उन्हीं फॉर्म्स को हम अलील्स बोलते हैं। बच्चों genetics हमारा क्या है? जेनेटिक्स, genetics हम सुनते तो हैं, genetics है क्या हमारा? तो बेसिकली genetics ऐसी ब्रांच होती है Science की जिसमें कि हम लोग जीन्स के बारे में पढ़ते हैं, जिसमें कि हम लोग इनहेरिटेंस के बारे में पढ़ते हैं, यानी कि कैरेक्टर कैसे ट्रांसफर होते हैं, और जो भी जीन से रिलेटेड जो चीज है, जो कि इनहेरिटेंस से रिलेटेड है, कैरेक्टर ट्रांसफर से रिलेटेड है, वो सब चीजें हम लोग genetics में पढ़ते हैं। तो genetics जो है बेसिकली एक ब्रांच है Science की जिसमें कि हम लोग इनहेरिटेंस के बारे में पढ़ते हैं और उससे रिलेटेड चीजों के बारे में पढ़ते हैं, that is genetics बच्चों, ठीक है। उसके बाद और भी इंपॉर्टेंट टर्म्स है उसको हम लोग समझ लेते हैं। जैसे कि एक इंपॉर्टेंट टर्म हमारी होती है फैक्टर।
फैक्टर होता है हमारा, फैक्टर क्या होता है? बेसिकली फैक्टर जो है दूसरा नाम है जीन का, क्योंकि जब मेंडल ने डिस्कवर की थी ये सब चीजें और उन्होंने मोनोहाइब्रिड डाई हाइब्रिड क्रॉस करवाया था, उस टाइम पे जीन जो टर्म है वो इंट्रोड्यूस नहीं हुई थी, जीन जो टर्म है वो कॉइन नहीं हुई थी, इसलिए वो जीन की जगह फैक्टर का इस्तेमाल करते थे। तो फैक्टर अगर कहीं पे भी आता है बच्चों तो ध्यान रखना है कि वहां पे जीन के बारे में ही बात की हुई है, तो factor is equal to gene. ये बात आपको ध्यान रखनी है कि मेंडल का फैक्टर मतलब कि जीन के बारे में वो पर्सन बात कर रहा है, ठीक है, फैक्टर मतलब जीन, ठीक है। अब फैक्टर की बात हमारी होगी, एक इंपॉर्टेंट चीज हमारे पास आती है phenotype. Phenotype क्या होता है और हमारा आपका जीनोटाइप क्या होता है, दो चीजें इंपॉर्टेंट हैं, phenotype और जीनोटाइप। Phenotype और जीनोटाइप क्या होता है बच्चों, ये अब हम देखते हैं। तो phenotype क्या है बच्चों, phenotype का मतलब होता है मॉर्फोलॉजिकली जो चीज हमें दिखाई दे रही है वो phenotype है। जैसे कि मैं हूं, ठीक है, तो मेरा जो स्किन का कलर है वो फेयर है, ठीक है, तो ये मेरा phenotype है, ठीक है। मॉर्फोलॉजिकली जो कैरेक्टर्स हमें दिखते हैं वो उस पर्सन का phenotype होते हैं। तो मॉर्फोलॉजिकल जो हमें कैरेक्टर दिख रहे हैं, मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर जो हैं, मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर जो हैं वो मेरा phenotype बना रहे हैं, ठीक है। अब उस कैरेक्टर के पीछे जो जीन्स हैं, ठीक है, जो जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन है उसका, या जैसे मैं अगर फेयर कलर रखती हूँ तो मेरा फेयर कलर इसलिए है क्योंकि मेरे अंदर ऐसी प्रोटीन बन रही है जो कि फेयर कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल है। मेरा जो मेलेनिन है वो कम है, ठीक है, इसलिए मेरा कलर फेयर है। मेलेनिन फेयर, मेलेनिन कम क्यों है? क्योंकि मेरे बॉडी के अंदर ऐसे फैक्टर्स बन रहे होंगे जिस वजह से मेलेनिन मेरे अंदर कम होगा। और अगर कोई पर्सन थोड़ी डार्क शेड का है, ठीक है, तो फिर क्या होगा, डार्क शेड वाला जो उसके अंदर मेलेनिन ज्यादा होगा पिगमेंट, तो वो पिगमेंट क्यों ज्यादा होगा? क्योंकि उस, उसके अंदर ऐसे फैक्टर्स बन रहे होंगे जो उस पिगमेंट को, जो उस पिगमेंट को ज्यादा बनवाएंगे, ठीक है। तो वो सब भी जीन्स पर डिपेंड करता है। तो बेसिकली स्किन कलर के लिए भी दो तरीके के जीन्स, मतलब दो तरीके के एलील्स होंगे जीन्स में। जीन एक ही होगा जो कि स्किन कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा, पर यहाँ पर जीन एक ही होगा पर उसके फॉर्म्स अलग-अलग होंगे। एक फॉर्म वो होगा जो कि थोड़ी डार्क स्किन के लिए, डार्क स्किन करवाएगा, और एक वो होगा जो फेयर स्किन करवाएगा। तो बेसिकली स्किन वाले के जो, जिस स्किन वाली जो जीन है उसके दो अलील्स होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर कहने का मतलब मेरा ये है कि मेरी स्किन अगर फेयर है तो जरूरी नहीं है कि जो दोनों अलील्स मेरे अंदर हैं वो एक जैसे हों, ठीक है, अलग-अलग भी हो सकते हैं। आप लोग इस बात को बाद में समझोगे कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ, पर चलो इसको थोड़ा सा सिंपल करते हैं। जीनोटाइप मतलब कि जो एक्चुअल में होता है, जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन जो होता है एक कैरेक्टर के पीछे, वो हमारा जीनोटाइप होता है, ठीक है। आप लोग समझ जाओगे इसको जब हम लोग क्रॉस करेंगे, ठीक है।
तो फिनोटाइप तो मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर है जो कि हमें सामने दिख रहा है, और जीनोटाइप है जो जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन रिस्पॉन्सिबल है हमारा मॉर्फोलॉजिक कैरेक्टर के लिए एक्चुअल में, ठीक है। तो एक्चुअल जो जेनेटिक सिस्टम है या हम कह सकते हैं जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूएंट है जो कि रिस्पॉन्सिबल है मॉर्फोलॉजिक कैरेक्टर के लिए, वो हमें जीनोटाइप में पता चलते हैं। वो हम समझेंगे सब चीजें, है ना, आप लोग समझ जाओगे धीरे धीरे जब आप लोग इन चीजों से इंट्रोड्यूस होगे, ठीक है। उसके बाद फिर हमारा आता है पेरेंट। पेरेंट आपको पता है, पेरेंट का मतलब कि जो हमारे, जिनको हम क्रॉस कराएंगे, जिनसे कि फिर आगे जो है अगली जनरेशन आएगी, वो पेरेंट होते हैं। फिर एक हमारा टर्म आता है प्रोजेनी। प्रोजेनी का मतलब क्या होता है? प्रोजेनी का मतलब होता है एक तरीके से चाइल्ड। जब हम पेरेंट्स को क्रॉस कराएंगे, ठीक है, तो क्या होगा, उससे हमारा प्रोजेनी बनेगी, उससे हमारा चाइल्ड बनेगा। अब एक आती है हमारी एफ वन जनरेशन बच्चों। तो एफ वन जनरेशन का मतलब क्या है बच्चों? एफ वन जनरेशन का मतलब है फर्स्ट फीलियल जनरेशन। क्या? First filial generation. First filial generation मतलब कि पहली बार जब हम पेरेंट को क्रॉस कराएंगे तो जो जनरेशन आएगी, जो प्रोजेनी आएंगी, उनकी जनरेशन को हम लोग एफ वन जनरेशन बोलेंगे। जो पहली जनरेशन बनेगी जब पेरेंट्स को क्रॉस कराया जाएगा उसको एफ वन जनरेशन बोलेंगे, और जो प्रोजेनी आएंगे उनको एफ वन प्रोजेनी बोलेंगे। क्या बोलेंगे? एफ वन प्रोजेनी, ठीक है। तो एफ वन प्रोजेनी बोलेंगे इनको जो कि एफ वन जनरेशन में आएंगे। उस तरीके से फिर एफ टू जनरेशन होगी, यानी कि सेकंड फीलियल जनरेशन, और एफ टू प्रोजेनी होंगी। एफ थ्री जनरेशन होगी, यानी थर्ड फीलियल जनरेशन, और एफ थ्री प्रोजेनी हमारी बच्चों होगी। तो इस तरीके से ये, ये टर्म्स हो जाती हैं, ठीक है। उसके बाद और भी टर्म्स है, जैसे कि एक हमारी टर्म आती है होमोजाइगस और एक हमारी टर्म आती है हेटेरोजाइगस, ठीक है। एक हमारी आती है होमोजाइगस और एक हमारी आती है हेटेरोजाइगस बच्चों। तो होमोजाइगस और हेटेरोजाइगस का मतलब क्या होता है? होमोजाइगस का मतलब है जब अलील्स एक ही तरीके की प्रेजेंट हो, ठीक है, एक तरीके की अलील्स हो, यानी सेम टाइप ऑफ अलील्स अगर होंगी, सेम टाइप ऑफ अलील्स अगर होंगी, ठीक है, तो उसको हम लोग होमोजाइगस बोलेंगे। और अगर डिफरेंट टाइप की अलील्स होंगी, डिफरेंट टाइप्स की अलील होंगी, तो उसको हम लोग हेटेरोजाइगस बोलेंगे, ठीक है। सम, समझ जाएंगे आप लोग, जब हम लोग समझेंगे ना, क्रॉस करेंगे तो आप एक्चुअल मतलब समझेंगे होमोजाइगस हेटेरोजाइगस का। बट आपको याद रखना है कि होमोजाइगस का मतलब है सेम टाइप के अलील्स। जैसे कि मैंने आपको बताया कि स्किन कलर के लिए अगर कोई जीन रिस्पॉन्सिबल है तो आपके अंदर भी वही जीन है, मेरे अंदर भी वही जीन है, बस उसकी फॉर्म अलग है, ठीक है, उसकी फॉर्म अलग है जो एक्सप्रेस हो रही है। तो स्किन कलर के लिए जो जीन रिस्पॉन्सिबल है, अगर उस, वो दो फॉर्म्स में पाया जाता है, यानी अगर उसकी दो अलील्स पाई जाती है तो वो दोनों अलील्स मेरे अंदर भी होंगी, ठीक है, पर एक्सप्रेस मेरे अंदर दूसरी हो रही होगी या फिर जो भी सिस्टम होगा वो हम आगे समझेंगे, ठीक है। तो अगर सेम टाइप ऑफ अलील होती है, जैसे कि मान लो दोनों ही अलील जो है फेयर स्किन के लिए है, तो ये कंडीशन कौन सी हो गई, ये कंडीशन हमारी हो गई होमोजाइगस। पर अगर एक जो है हमारा, ये इसको कैपिटल एफ से दिखा लेते हैं, अगर एक हमारा फेयर स्किन के लिए है और एक हमारा डार्क स्किन के लिए है एलील, तो ये हेटेरोजाइगस कंडीशन होगी। सेम टाइप ऑफ अलील अगर हमारे हो गए homozygous, different type of allele हमारे हो गए तो ये हो जाएगा हमारा बच्चों हेटेरोजाइगस। तो इसलिए इस तरीके से ये हो जाता है हमारा होमोजाइगस और हमारा हेटेरोजाइगस, ठीक है। उसके बाद फिर हम और भी जो टर्म्स है वो हम तभी समझेंगे जब वो टर्म्स आएंगी, क्योंकि अभी आप लोग उसको नहीं समझ पाएंगे जब तक कि हम लोग क्रॉस नहीं करते हैं, ठीक है। यानी कि हम लोग जेनेटिक क्रॉस आपको नहीं समझाते हैं तब तक आप लोगों को समझ में वो चीज नहीं आएगी बच्चों।